नमस्कार, आप देख रहे हैं Kelanchal Times और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। आइए रुक करते हैं आज की खास बड़ी खबरों की ओर।
मोदी कैबिनेट में कद्दावर नेता बनकर उभरे अर्जुन मुंडा का निशाना भी इस चुनाव में चूक गया। केंद्र में जनजातीय मामलों में मंत्री पद पर रहते हुए अर्जुन मुंडा खूंटी सीट हार गए। congress के कालीचरण मुंडा ने शिकस्त दी। दरअसल दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भी अर्जुन मुंडा को कालीचरण से कड़ी टक्कर मिली थी, लेकिन अंत में महज चौदह सौ से कुछ ज्यादा वोट के अंतर से उन्हें जीत मिली थी। इस बार बाजी पलट गई। अब सवाल है कि अर्जुन मुंडा को इतनी बड़ी शिकस्त कैसे मिली। इसकी कई वजह मानी जा रही हैं। एक तो मुस्लिम और ईसाई वोट का ध्रुवीकरण हुआ, दूसरा ये कि पत्थल गाड़ी की वजह से पिछले चुनाव में मां वोट बहिष्कार करने वालों ने इस बार खुलकर वोटिंग में भाग लिया। तीसरा कारण बना आदिवासी वोट बैंक में बिखराव। यही हाल दुमका में देखने को मिला। भाजपा में दुमका में अपने सिटिंग सांसद सुनील सोरेन का tikat काटकर सोरेन परिवार की बड़ी बहू सीता सोरेन को मैदान में उतारा था। सीता से भाजपा को काफी उम्मीदें थी। भाजपा मानकर चल रही थी कि सीता के आने वाले आदिवासी वोट बैंक पर असर पड़ेगा, क्योंकि शिबू सोरेन के साथ सीता सोरेन के दिवंगत पति दुर्गा सोरेन ने झामुमो को खड़ा करने में अहम भूमिका निभाई थी। यही वजह है कि सीता सोरेन लगातार जामा विधानसभा सीट से जीत रही थी, लेकिन मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलने और कल्पना सोरेन के एक्टिव होने के वजह से वो नाराज थी। आखिर में उन्होंने पारिवारिक विरासत वाली पार्टी को छोड़कर भाजपा के साथ आगे बढ़ने का फैसला लिया। उन्होंने चुनावी सभाओं पर अपने साथ हुए सौतेले व्यवहार का जिक्र भी किया, लेकिन झामुमो के शिकारी पाड़ा से सात बार के विधायक नलिन सोरेन से भी मुकाबला नहीं कर पाए। उनका जादू नहीं चला। बेशक कुछ राउंड में सीता सोरेन को बढ़त मिली, लेकिन राउंड दर राउंड उनकी बढ़त का फासला कम होता चला गया।
ऐसे तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें Kelanchal Times.
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नजर।